हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने गाजर के हलवे की दूसरी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं हम। गाजर के हलवे के लिए मैंने एक किलो गाजर को कद्दूकस कर लिया है और अच्छे से साफ़ कर लिया था पहले ही। एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है, ये भैंस का दूध लिया है। आप चाहें तो गाय का भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाला है, टू टेबल स्पून। इसे हम कढ़ाई में चारों तरफ़ अच्छे से फैला लेंगे, जिससे कि तली में लगे नहीं हलवा। और इस तरह से टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। सबसे पहले हम इसमें कद्दूकस की हुई गाजर को अच्छे से भूनेंगे घी में। इसे अलट पलट करते हुए अच्छे से भून लेंगे हाई फ्लेम पर। जब तक कि इसका बिल्कुल पानी सोख ना जाए, तब तक हम इसे इसी तरह से भूनेंगे अलट पलट करते हुए हाई फ्लेम से। इसी तरह से अलट पलट करते हुए भून लेंगे। अभी थोड़ा सा पानी और है, थोड़ा सा और भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें दूध डालेंगे। अब इसका सारा पानी फूक गया है, जल गया है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। थोड़ा और भूनने के बाद अब इसमें दूध डाल देंगे। जब तक उबाल नहीं आएगा तब तक हम इसे हाई फ्लेम से पकाएँगे। उसके बाद थोड़ी कम कर देंगे गैस। अब इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। इसे हम तली तक चलाएँगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे और हाई फ्लेम से पकने देंगे। हलवा जब हम बनाएँगे तो बड़े बर्तन में ही बनाएँगे, वरना दूध बाहर निकल जाएगा। इसलिए मैंने बड़ी कढ़ाई ली है। अब ये हाफ हो गया है, इसे अभी हमें और पकाना है, इसे हमें और भूनना है और तली तक इसे हमें यहाँ पर लगातार चलाते रहेंगे। जब तक कि इसका दूध बिल्कुल सूख नहीं जाएगा तब तक हम इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे और साइड में जो मलाई है उसे हम इसी में मिक्स करते रहेंगे।
अब ये और भी थिक हो गया है, दूध इसका सारा जल गया है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। मैंने इसमें हाफ कप डाली है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा मावा डालूंगी। ये मैंने 250 ग्राम मावा लिया है, ये होममेड है। आप चाहें तो मार्केट का दानेदार मावा भी यूज़ कर सकते हैं। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे लगातार चलाते हुए। अब ये मावा भी बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है, लेकिन इसे हमें अभी और भूनना है। जब तक ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए तब तक हम इसे भूनेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा घी और डालेंगे हम, वन से टू टेबल स्पून। अगर आप नहीं डालना चाहते तो नहीं डालेंगे। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। अब ये हलवा हमारा बनकर तैयार हो गया है। आप चाहें तो ऊपर से इस पर ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं। Thank you.